गुलबरगाई शहर के आदर्श नगर में एक शक्स ने अपनी पत्नी को बच्चों के साथ माईके भेज कर खुदकुशी कर ली है मरने वाले शक्स की पहचान 42 साला अमरेश के रूप में हुई है जिसने अपने ही घर में फैन से लटक कर खुदकुशी कर ली है स्कूल की छुटियों के चलते अमरेश की पत्नी बच्चों के साथ बसवकलियान अपने माईके चली गई थी इस हादसे के दो दिन पहले पत्नी ने कॉल कर घर वापस आने की बात कही तो अमरेश ने कहा बच्चों के स्कूल शुरू होने के बाद ही घर वापस आना और घर पर कोई ना होने की वज़ा से अमरेश ने फैन से लटक कर खुशकुशी कर ली है ये वाखे आज से दो-तिन दिन पहले पेश आया है पर घर बंदोने की वज़ा से किसी को इस बात की ख़बर ना मिली और जब डेट बोडी से गंदी इसमेल आसपास घूमने लगी तो पडोसे उन्हें पोलीस को इनफार्म किया तो ये मामला सामने आया है खुदकुशी करने की वज़ा आप तक सामने नहीं आई लेकिन वताया जा रहा है कि किसी परेशानियों के चलते ये ख़दम उठाया गया है पोलीस मौखाय वारदात पर पहुँचकर इन्वेस्टिकेशन कर रही है और डेट बोडी को पोश्माराम के लिए भेज दिया गया है इस वीडियो प्रेजेंटेट बाइ सबा इंटरनाशनल स्कूल गुलबर्गा Students Getting Both Islamic and Modern Education From Well-Qualified Teachers Indoor and Outdoor Games and Receive Care From Dedicated Staff Air Conditioner Smart Classes Admission are now open Contact for more details